मैं हूं सचिन और बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल पे। आप देख रहे हैं Banaras Kitchen और आज हम लोग बनाने वाले हैं।
दुनिया की सबसे नर्म rava idli यानी कि Sooji idli की रेसिपी। इतना स्पॉन्जी, इतना सॉफ्ट नर्म आपने idli पहले कभी नहीं देखा होगा। बनाने की रेसिपी दोस्तों पूरा देखिएगा, जिससे कि आप अपने घर में इसे बड़े ही आसानी से बना पाएंगे। तो इसके इंग्रेडिएंट बहुत ही सिंपल हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं साढ़े सात सौ ग्राम हमारे पास सूजी है, आधा किलो हमारे पास दही है, एक लीटर पानी की हमें ज़रूरत होगी और साथ में एक बड़ा चम्मच नमक। तो सूजी में एक बड़ा चम्मच हम नमक मिला देंगे और इसके साथ ही डाल देंगे इसमें आधा किलो दही। और ये ज़्यादा क्वांटिटी में हम बना रहे हैं, आप इस हिसाब से कम क्वांटिटी में भी बना सकते हैं, तो ये मेज़रमेंट ध्यान रखिएगा। अच्छी तरीके से पहले सूजी, नमक और दही को मिला के और फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके आपको मिलाना है। तो इसमें एक लीटर पानी का हम यूज़ करेंगे, तो एक लीटर पानी एक साथ नहीं, थोड़ा-थोड़ा करके हमें इसमें डालना है। कुछ इस तरीके से डाला, मिक्स किया और फिर इसके बाद हमें और ज़रूरत होगी तो हम डालेंगे और। अब फिर इसके बाद क्या करना है, धीरे-धीरे इसी तरीके से सारा पानी हमें इसमें डाल के अच्छा सा बैटर बनाना है और इसमें लम्स नहीं होने चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों इतना सिंपल आसान है ये इस बैटर को बनाना। तो अब हम क्या करेंगे, इसे ढक देंगे आधे घंटे के लिए, जिससे कि सूजी जो है अच्छे से फूल जाएगी। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए दोस्तों, इस तरीके से ड्रॉप ड्रॉप गिरना चाहिए ये, जिससे कि बढ़िया हमारा बैटर ये माना जाएगा और जब हम idli बनाएंगे तो बहुत ही स्पॉन्जी बनेगा। एक दूसरे बर्तन में हम idli का बैटर जो है निकाल लेंगे करीबन तीन कप, और इसमें दोस्तों हमें इनो डालना है। इनो से बढ़िया सा इसमें फ्लफीनेस आएगी। तो यहाँ पे हमें idli का जो स्टैंड है इसमें हम लगा लेंगे रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो बटर लगा सकते हैं, घी लगा सकते हैं। रिफाइंड ऑयल से क्या होता है ना कि बहुत ही आसानी से ये अलग-अलग हो जाते हैं, idli जो है बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। अब यहाँ पे तीन कप जो हमने बैटर निकाला था ना, इसमें हम क्या करेंगे, आधा छोटा चम्मच हम इनो का डाल देंगे और इनो का डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और मिक्स करने के तुरंत बाद ही, वेट मत कीजिएगा, तुरंत ही हम क्या करेंगे, इस बैटर को idli के स्टैंड में डालेंगे। और किस तरीके से डालना है ये देख लीजिए, ये रहा idli का स्टैंड और ये बैटर लेके हमें पूरा नहीं भरना है, थोड़ा सा जगह रहने देना है, जिससे कि idli जब फूले तो वो बाहर ना गिरे। अब इसके बाद इसी तरीके से हम सारे idli स्टैंड में बैटर को डाल लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हम ले लेंगे कुकर और कुकर में हम यहाँ पे डालेंगे एक लीटर पानी। और पानी डालने के साथ ही गैस का फ्लेम कर देंगे तेज़। और कुकर के ढक्कन में आपको सीटी नहीं लगाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। कुकर के ढक्कन में सीटी नहीं लगेगा। जब पानी में उबाल आने लगे तो idli का स्टैंड इसके अंदर डालिए और ढक्कन को कर दीजिए बंद, बिना सीटी लगाए ढक्कन को कर दीजिए बंद। और फिर इसके बाद बीस मिनट के लिए दोस्तों यहाँ पे हमें इस idli को पकाना है हाई फ्लेम पे। बीस मिनट के बाद देखिए दोस्तों ये हमारी idli जो है बहुत ही अच्छे से फूल गई है अब हमें क्या करना है, इसे सावधानी से पहले तो बाहर निकाल लेना है। और हाँ, आप चाहें तो इस तरीके से चेक भी कर सकते हैं, लेकिन 20 मिनट में ये बहुत ही आसानी से हो जाता है, चेक करने की आपको ज़रूरत पड़ेगी नहीं। तो जब ये दोस्तों थोड़ा ठंडा हो जाए तब हम क्या करेंगे कि इसे हम निकालेंगे और एक के बाद एक हम इससे इडलियों को निकालेंगे। तो idli निकालने के लिए सबसे बढ़िया है कि आप एक चम्मच ले लीजिए और चम्मच से इडलियों को निकालिए, जिससे कि बड़ी ही आसानी से ये निकल जाएंगे और इसका शेप भी ख़राब नहीं होगा। ये देखिए, इसी तरीके से मैं सारी ही इडलियों को निकाल लूँगा। तो देख रहे हैं आप दोस्तों, बड़े ही आसानी से ये निकल भी जा रही है और अच्छे से कुक भी हो गई है, बिल्कुल सॉफ्ट है, फ्लफ़ी है। अभी मैं आपको इसे चेक करके दिखाता हूँ कि ये कितना नर्म और कितना मुलायम बना है। अगर इस तरीके से दोस्तों आप idli बनाएंगे तो हमेशा आपको तारीफ़ मिलेगी। ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट नर्म रुई की तरह। और इस तरीके से अगर आप idli को बनाएंगे और सांभर के साथ खाएंगे तो सांभर जो है पूरी तरीके से इसके अंदर तक चला जाएगा, जैसा कि एक परफेक्ट idli को होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सांभर भी बनाया था और सांभर के साथ मैंने इस idli को खाया। बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट है दोस्तों। अगर आपको सांभर की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आपको सांभर बनाना भी बता दूंगा। तो ये रही दोस्तों हमारी Sooji idli की रेसिपी। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के लिए देखते रहिए Banaras Kitchen. मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Thank you so much.